नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, बरसात के समय शुरू होते ही मुर्गियों में तरह तरह के बीमार दिखाई देते हैं और बरसात के समय में लोग ऐसे कुछ गलतियां कर देते हैं जिसके कारण मुर्गियों में सबसे ज़्यादा बीमार दिखाई देता है। तो इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोग बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो ऐसे कौन-कौन से गलतियां हैं जो आप लोगों को भूल कर भी नहीं करना चाहिए उसके बारे में। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। साथियों, अगर आप लोग बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो एक नंबर में मुर्गियों को बाहर फ्री रेंज में छोड़ते समय सावधान होना है। आप लोगों को कभी भी मुर्गियों को बाहर फ्री रेंज में नहीं छोड़ना है। बरसात के समय में क्या होता है, अचानक बारिश आ जाता है और अगर आप लोग मुर्गियों को बाहर फ्री रेंज में छोड़ देते हैं तो मुर्गियां बाहर बारिश में भीग जाते हैं और उसके वजह से मुर्गियों को सर्दी जुकाम होता है और वही सर्दी जुकाम बाद में सीआरडी हो जाता है। और अगर मुर्गियों को सीआरडी हो जाता है तब मुर्गियों को बचाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि सीआरडी में मुर्गियों को सांस लेने को दिक्कत होता है। साथियों, अगर आप लोग बरसात के समय Murgi palan कर रहे हैं तो मुर्गियों को बाहर फ्री रेंज में छोड़ते समय आप लोगों को सावधान होना है। मौसम को देखकर ही आप लोगों को मुर्गियों को बाहर फ्री रेंज में छोड़ना है। बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए दो नंबर में मुर्गियों को कभी भी गंदे पानी पीने के लिए नहीं देना है। देखिए साथियों, बरसात के समय बारिश आ जाता है और उसके वजह से जो बारिश का पानी होता है वो बाहर इकट्ठा हो जाता है और वही पानी अगर मुर्गियाँ पीते हैं तो उसके वजह से मुर्गियों को तरह तरह के बीमार लग जाता है। इसलिए आप लोगों को ये बात बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान देना है। बरसात के समय में ही नहीं, कोई भी समय में मुर्गियों को गंदे पानी पीने के लिए नहीं देना है और उसके साथ साथ गंदे बर्तनों में दाना पानी पीने के लिए नहीं देना है। और इसके अलावा मुर्गियों को आप लोग जो भी पानी पीने के लिए देते हैं वो हमेशा साफ होना चाहिए और वो पानी हमेशा फ्रेश होना चाहिए। कई दिनों का सड़ा हुआ पानी या गंदा पानी मुर्गियों को बिल्कुल भी पीने के लिए नहीं देना है। देखिए साथियों, मुर्गियों में जो बीमार होता है वो पानी के कारण भी बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए आप लोगों को ये गलती कभी भी नहीं करना है। बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए तीन नंबर में मुर्गी घर का जो बिछावन होता है उसे हमेशा सूखा रखना है। देखिए साथियों, बरसात के समय क्या होता है, बारिश के जो तेज छींटे होते हैं वो फार्म के अंदर तक चला जाता है और उसके वजह से फार्म का जो बिछावन होता है वो गीला हो जाता है। और अगर फार्म का बिछावन गीला हो जाता है तो उसके वजह से फार्म के अंदर एमोनिया बन जाता है और फार्म के अंदर अगर एमोनिया बन जाता है तो उसके वजह से मुर्गियों में तरह तरह के बीमार दिखाई देते हैं, जैसे कि सीआरडी, क्रोइजा, फाउल पॉक्स, आईवीडी। अगर आप लोग इन बीमारियों से मुर्गियों को बचाना चाहते हैं तो फार्म का जो बिछावन होता है उसे कभी भी गंदा होने के लिए नहीं देना है, उसे कभी भी गीला होने के लिए नहीं देना है। अगर आप लोग बरसात के समय में बारिश के तेज छींटों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप लोग एक काम कर सकते हैं, बारिश शुरू होने से ठीक पहले ही पर्दे से पूरे पोल्ट्री फार्म को ढक देना है, यानी कि पर्दे नीचे की तरफ कर देना है। ऐसा करने से बारिश के तेज छींटे फार्म के अंदर तक नहीं जाता है और फार्म के अंदर एमोनिया भी नहीं बनता है। बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए चार नंबर में मुर्गी घर को हमेशा साफ रखना है और उसके साथ साथ हफ्ते में दो या तीन दिन मुर्गियों के उपस्थिति में मुर्गी घर में अच्छे से डिसइंफेक्शन स्प्रे करना है। आप लोग खरसोलिन या बी नाइन जीरो फोर डिसइंफेक्शन अच्छे से स्प्रे कर सकते हैं और ये अगर आप लोग हफ्ते में दो या तीन दिन मुर्गियों की उपस्थिति में मुर्गी घर में अच्छे से स्प्रे कर देते हैं तो बरसात के समय में आप लोग मुर्गियों को बहुत सारे बीमारियों से बचा सकते हैं। बरसात के समय में मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए पाँच नंबर में हफ्ते में एक दिन मुर्गियों को आप लोग जिन बर्तनों में दाना पानी खाने के लिए देते हैं उन बर्तनों को डिसइंफेक्शन से अच्छे से साफ करना है। खरसोलिन या बी नाइन जीरो फोर डिसइंफेक्शन से उन बर्तनों को अच्छे से धोना है और उसके बाद उन बर्तनों को धूप में अच्छे से सुखाना है। देखिए साथियों, अगर आप लोग डिसइंफेक्शन से अच्छे से बर्तनों को साफ करते हैं और उन बर्तनों को अगर धूप में सुखा देते हैं तो ऐसा करने से उन बर्तनों में अगर कोई इन्फेक्शन या कोई वायरस होता है बीमार फैलाने वाला तो वो ख़त्म हो जाता है, जिसके कारण मुर्गियाँ स्वस्थ रहते हैं। बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए मुर्गियों को भरपूर मात्रा में दाना पानी खाने के लिए दीजिए। मुर्गियों को जो भी पोषक तत्व चाहिए वो उन्हें भरपूर मात्रा में मिलना चाहिए, तभी मुर्गियां स्वस्थ रहते हैं। देखिए साथियों, अगर आप लोग मुर्गियों को भरपूर मात्रा में दाना पानी खाने के लिए देते हैं तो मुर्गियों के रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाता है, जिसके कारण कोई भी बीमार आसानी से मुर्गियों को अटैक नहीं कर पाता है। बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए सात नंबर में फार्म के आसपास, मतलब मुर्गी घर के आसपास हफ्ते में तीन या चार दिन फिनाइल का छिड़काव जरूर कीजिए। देखिए साथियों, बरसात के समय में सांप ज़्यादा आ जाते हैं, जिसके कारण मुर्गियों को वो अटैक करते हैं। अगर आप लोग सांप से बचाना चाहते हैं मुर्गियों को तो हफ्ते में तीन या चार दिन फार्म के आसपास, यानी कि मुर्गी घर के आसपास फिनाइल का छिड़काव जरूर कीजिए। और बरसात के समय मुर्गियों को सांप से बचाने के लिए आसपास हमेशा साफ रखिए। बरसात के समय मुर्गियों को स्वस्थ रखने के लिए, मुर्गियों को बीमारियों से बचाने के लिए आठ नंबर में मुर्गियों को एंटीबायोटिक जरूर दीजिए। देखिए साथियों, हर समय मुर्गियों को एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप लोग हर समय मुर्गियों को एंटीबायोटिक देते हैं तो एंटीबायोटिक ज़्यादा खाने के वजह से मुर्गियों का वजन कम हो जाता है। इसलिए आप लोगों को हर समय मुर्गियों को एंटीबायोटिक नहीं देना है। एंटीबायोटिक तभी देना है अगर मुर्गियाँ बाई चांस बारिश में भीग जाते हैं तो। अगर मुर्गियाँ बारिश में अचानक भीग जाते हैं तो मुर्गियों को एंटीबायोटिक देना है और एंटीबायोटिक के साथ बी कॉम्प्लेक्स विटामिन मिक्स करके ही मुर्गियों को देना है। देखिए साथियों, ऐसा करने से बारिश में भीगने के कारण अगर मुर्गियों में कोई बीमार आने वाला होगा तो वो ख़त्म हो जाएगा, वो बीमार मुर्गियों को अटैक नहीं कर पाएगा। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।